भाद्रपध मास के शुख्ल वक्ष की एकादशी को परिवर्तिनी धोल ग्यारस पद्मा और पार्श एकादशी कहते हैं इस दन भगवान श्रीविष्णू करवड बदलते हैं इस दन भगवान विष्णू के वामन अवतार और श्रीकृष्ण की खासकर पूजा की जाती है इस एकादशी के व्रत से सभी दुखदूर होते हैं और मुक्ती मिलती है। इस दन को व्रत कहने से वाज में यग्य का फल भी मिलता है। आईए इस वीडियो में जानते हैं परवर्तनी एकादशी की पूजा विधी क्या है। नवश्कार मैं हूँ सुख्रदी इरोई चैटर जी और वोल्स काई में आप सभी का स्वागत है। एकादशी दिटी प्रारंब 13 सतंबर 2024 को रातरी साड़े 10 बजी से, 14 सतंबर 2024 को रातरी 8 बच कर 41 मिनट तक एकादशी समाफ्त हो जाएगी। पारण की बात करें तो 15 सतंबर को सुबद 6 बच कर 6 मिनट से लेकर 8 बच कर 34 मिनट तक व्रत खोला जा सकता है। एकादशी के दिन सुबद जल्दी उठकर स्नानादी से निवरत हो जाएं इसके बाद व्रत का संकल्प लेकर पलाहार व्रत रखें। भगवान वश्नु और श्रीकृष्ण का गंगाजल से अभिशेट करें। विष्णु को फूल और तुल्सी दल अर्पित करें। माता लक्षमी की पूजा करें। घर के मंदिर में दीप्रज्वलित करें आरती करें तुलसी के साथ सात्रिक चीजों का भूब भी लगाएं इस दिन भगवान वश्णु और श्रीकृष्ण का अधिक से अधिक ध्यान और मंत्रों का जाप भी करना चाहिए पूझन के समय श्रीविष्णू के सामने कुछ सिक्के रखें हूझन के बाद सिक्कों को लाल रिष्णे कप्लों में बांद कर पर्स्या तिजोरी में रख लें जो पाय धन आग्मन के साथ ही सिर्टा भी देगा बार-बार करज लेना पड़ रहा है या करज नहीं उतर रहा तो एकादशी के दिन पीपल के पेड़ की जड़ में शक्कट डालकर जलर्पित करें और शाम के समय पीपल के नीचे भी अलगाया आर्थिक लाव के लिए इस दिन भगवान विश्नु के मंदर में एक साबुद श्रीफल और 125 ग्राम साबुद बादाम जरूर चड़ाया रोग इस एकादशी पर श्रीविश्नु का तीले पूलों से श्रिंगार करें सुगंधि चंदन लगार बेसन की मिठाई का भूब लगाया 11 के दिन दही और चांदी का दान करना उत्तम माना गया है इस दिन विश्नु शहस्त्र नाम श्रीकृष्न चालीसा और श्रीकृष्न नामों का जाब करें फिलहाल अस विडियो में इतना है विडियो को लाइक और शेयर करें साथी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें